तो चलिए एक भाई का क्वेश्चन है वो हम सॉल्व कर लेते हैं। एक सर एक क्वेश्चन मेरा अभी है, क्या दोबारा चैनल मोनेटाइज करने के लिए डेट दिया हुआ उसके बाद उसके बाद ही हमारी लेटेस्ट वीडियो वॉच टाइम काउंट होगा क्या? मतलब रूल कंटेंट रीयूज ये नहीं लिखे हैं, रीयूज कंटेंट आने के बाद अपनी खुद का वीडियो अपलोड कर रहा है, उसका वॉच टाइम उससे पहले काउंट नहीं होगा। देखिए ये थोड़ा सा मिस्टेकिंग वर्ड लिखे हुए हैं, हम आपको बता दें इनका कहने का मतलब क्या है वो समझिए। इनके कहने का मतलब है दूसरे किसी का जो है वीडियो यूज कर रहे थे अपने चैनल पे, ठीक है, और उनका जो है चैनल मोनेटाइज में भेजे हूं और उनका जो है चैनल जो है मोनेटाइजेशन रिजेक्ट हो गया, रीयूज कंटेंट ऐसा लिखकर उनका जो है मोनेटाइजेशन रिजेक्ट हो गया और मोनेटाइज नहीं हुआ इनका जो है चैनल, ठीक है। तो अब ये बोल रहे हैं क्या हम अब अपना खुद का वीडियो डालें तो क्या मेरा जो है चैनल जो मोनेटाइज होगा, और जो लेटेस्ट वीडियो है क्या जो मान लीजिए आपको एक महीना या दो महीना या नब्बे दिन का जो आ, फिर से रिव्यू में भेजने के मतलब फिर से अप्लाई करने का जो डेट दिया हुआ है उसके अंदर ही हम अपना खुद का वीडियो डालें तो क्या आ, वो काउंट होगा या जो अप्लाई का डेट दिया है उसके बाद काउंट होगा। तो समझिए इसको अच्छे से। जो यूट्यूब का जो डेट है, मान लीजिए आज हमने किया, ठीक है, फर्स्ट जनवरी का हमने मान लीजिए कर किया पहला, उसके बाद तीन महीना बाद नब्बे दिन बाद आपका जो है री अप्लाई का ऑप्शन दे, देगा, ठीक है। तो इसके बीच तीन महीना के अंदर क्या हम वीडियो अपलोड करें अपने चैनल पे तो वो मेरा खुद का वीडियो है तो क्या वो जो है काउंट होगा वॉच टाइम या व्यू जो भी है वो क्या काउंट होगा, रीयूज का संभावना तो नहीं है। तो देखिए आपको सिंपली से बता देते हैं पूरा क्लियरली, ये बात ध्यान से सुनिए। देखिए आप अपना खुद से जब वीडियो डालेंगे तो यहाँ पे आपका डेट से कोई लेना देना ही नहीं है, आप डाल सकते हैं वीडियो, मान लीजिए तीन महीना बाद का जो है उससे पहले भी डाल सकते हैं, तीन महीना वेट नहीं करना है। आप रीयूज आ गया, ठीक है, उसी दिन से आप अपना वीडियो डालिए। और एक बात और, जितने भी रीयूज वाले वीडियो हैं, दूसरे का वीडियो है वो हटा दीजिए, खुद का अपना वीडियो उसी दिन से स्टार्ट कर दीजिए। जब से आपका रिजेक्ट का मैसेज आया उसी दिन से अपना खुद का वीडियो बनाइए और नब्बे दिन बाद जो आपका वीडियो आपका आपका वीडियो रहेगा उस पर जितना वॉच टाइम आया होगा वो सारे के सारे काउंट हो गए। ये नहीं कि जो डेट है उसके बाद वाले काउंट होंगे, उससे कोई मैटर नहीं करता है। जब आपका अप्लाई की रिजेक्ट हो गया उसी टाइम से पूरा जोड़ता है, ये नहीं कि जब डेट दे दिया अप्लाई का उसके बाद जो वीडियो डालेंगे उसका काउंट होगा, नहीं, आपका जो रहेगा चैनल पे वो सब का काउंट करेगा, ठीक है। तो हम आशा करते हैं ये आपको नॉलेज जो है काफी हेल्पफुल लगा होगा। देखें बहुत सारे लोग गलत सलत बता रहे हैं, बट आपको इधर उधर कुछ करने का नहीं, हम है ना, हम पे ट्रस्ट कीजिए। तो ऐसा इन्फॉर्मेशन आपको कैसा लगा, अच्छा लगा तो प्लीज लाइक कर दीजिए, अच्छा लगा तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करिए, ठीक है। ऐसे बहुत सारे इन्फॉर्मेशन हमारे चैनल पर मिलेगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट में, तब तक के लिए धन्यवाद।